दोस्तों आज की स्वीडिम आपनों को बताने वाला हूं कि आप अपने आपको WhatsApp के किसी भी ग्रूप में एड होने से किस तरह से रोक सकते हैं कि आपको पता है कि आपके फ्रेंड बगेरा या कोई भी परसन WhatsApp पे ग्रूप बनाता है तो वह आपको भी उसमें एड कर देता है और आपके पास काफी सारे ग्रूप हो जाते हैं और एक एक करके आपको उसमें से एक्जिट होना पड़ता है लेकिन आज के इस वीडियो को ब आपके बढ़ने से पहले मेरे आपसे चोटी सी रिक्वेश्ट है कर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आनवाले से वीडि आपको सबसे बोटम के शोप्षिन मिलता अपको संप्ली सेटिंग सप्रेंगे जिसकिफरेन इसे की अकाउंड प्राइवेसी आउटार चेट नोटिफिकीशन अगेरा थे किस प्रोण आपको सब्सक्राइब हैं शिम्ैप्राइवेसी प्रेकिक हो इवगेु प्राइव आपको इसको open करना है, अब इसको open करेंगे तो by default आपको everyone पर होता है, यान कि कोई भी person आपको अपने whatsapp group में add कर सकता है, फिर चाहे वो कोई unknown person हो, या फिर आपकी contact list में से कोई person हो, और इसके अलावा second number पर आपको मिलता my contact, कर आप इसको select कर देंगे, तो फिर जिन लोगों कोई भी person आपको अपने whatsapp में add कर पाएंगे, इसके लाबा कोई भी person आपको अपने whatsapp group में add कर पाएंगे, इसके लाबा कोई भी person आपको अपने whatsapp group में add कर पाएंगे, इसके लाबा कोई भी person आपको अपने whatsapp group में add कर पाएंगे, इसके लाबा कोई भी person आपको अपने whatsapp ग्रूप में एड कर सकता है और कौन आपको WhatsApp ग्रूप में एड नहीं कर सकता है तो दोस्तों मुझे पूरी में दे कि आपको प्रोसेश ठीक से समझवे आ गई होगी तो अगर आपको आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिएगा और अगर आपने तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लिजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए तक आपको हमारे नवले से वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो दोफ तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलता है नेक्स्ट वीडियो में